नमस्कार मित्रों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Shiksha Gyan में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Rajasthan Ldc भर्ती के बारे में, जो राजस्थान चयन बोर्ड द्वारा आयोजित की गई थी, उसका परिणाम अभी तक जारी नहीं किया गया है। तो उसके बारे में आज की बड़ी खबर है, Result डेट को लेकर और बोर्ड अध्यक्ष का बयान भी है। तो संपूर्ण डिटेल हम इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करेंगे कि उसमें नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, कितने अभ्यर्थी इस परीक्षा में बैठे थे और कितने अभ्यर्थियों ने इसमें फार्म भरा था। तो दोस्तों, इसके बारे में संपूर्ण डिटेल जानेंगे। उससे पहले एक बार आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो कर दीजिए आप LiKe, और चैनल पर नहीं हो तो इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आप पास के Ldc से जुड़ी पल पल की Update सबसे पहले वो सबसे तेज। तो दोस्तों, आज की न्यूज़ है वो देख लेते हैं। Ldc भर्ती परीक्षा देने वाले आठ लाख अभ्यर्थियों के पेपर की कुंडली होगी तैयार। ये जयपुर से निकल के एक खबर आ रही है। और प्रश्न पत्रों के समानीकरण के लिए चयन बोर्ड परखेगा बारह सौ सवालों का डिफिकल्टी लेवल। इसके बाद स्टैंडर्ड डिवीजन फार्मूले के आधार पर तैयार होगा परीक्षा का परिणाम। तो दोस्तों, इसमें लिखा हुआ है कि Ldc भर्ती का परिणाम जारी करने से पहले राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आठ लाख अभ्यर्थियों के पेपर की कुंडली तैयार कर रहा है। इसमें देखा जाएगा कि उसने कितने सवालों को हल किया है, इसमें किस सवाल का जवाब सही दिया है और किस सवाल का जवाब गलत दिया है। इस प्रकार हर सवाल का एक डिफिकल्टी लेवल तैयार होगा। सभी सवालों का डिफिकल्टी लेवल तैयार होने के बाद प्रश्न पत्रों की एक रिपोर्ट बनेगी, जिसके आधार पर प्रश्न पत्रों का सामान्यीकरण किया जाएगा। अगस्त सितंबर में हुई इस परीक्षा का बोर्ड ने चार महीने बाद भी परिणाम जारी नहीं किया है। सामान्यीकरण की प्रक्रिया के चलते परिणाम के लिए अभ्यर्थियों को पंद्रह दिन और इंतजार करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये Result के बारे में आपको Update है कि आपको अभी तक पंद्रह दिन का और इंतजार है वो करना पड़ सकता है, क्योंकि आठ लाख अभ्यर्थियों की कुंडली है वो दोबारा से देखी जाएगी, परखी जाएगी। और पेपरों के समानीकरण के लिए छह सदस्यीय कमेटी गठित की गई है। चार चरणों में हुई इस परीक्षा के आठ पेपरों का सामान्यीकरण किया जाएगा। इसके लिए बोर्ड ने एक छह सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है। कमेटी ने बोर्ड को एक फॉर्मेट उपलब्ध कराया गया है, जिसमें उसने हर अभ्यर्थी द्वारा किए गए सही और गलत सवालों की डिटेल मांगी है। लिपिक ग्रेड द्वितीय कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती के ग्यारह हजार दो सौ पचपन पदों के लिए बोर्ड ने पिछले साल भर्ती की प्रक्रिया शुरू की थी। इसके लिए तेरह लाख नब्बे हजार अट्ठावन अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। परीक्षा के चारों चरणों में कुल मिलाकर आठ लाख दस हजार तीन सौ बावन अभ्यर्थी उपस्थित रहे थे, यानी समथिंग चौदह लाख में से आठ लाख दस हजार तीन सौ बावन अभ्यर्थी उपस्थित रहे थे और तेरह लाख यानी समथिंग चौदह लाख ने फार्म इसमें भरा था। अभ्यर्थियों की संख्या के हिसाब से ये राज्य की सबसे बड़ी भर्ती परीक्षा थी। इस भर्ती में एक अभ्यर्थी ने दो पेपर दिए, यानी इस परीक्षा में कुल आठ पेपर आयोजित किए गए थे। आठ पेपर होने के कारण बोर्ड को इस परीक्षा में प्रश्न पत्रों के सामान्यीकरण की जरूरत पड़ गई, ताकि इसमें से कोई पेपर कठिन होने की स्थिति में किसी अभ्यर्थियों के साथ अन्याय नहीं हो। बोर्ड ने पिछले दिनों सभी प्रश्न पत्रों के प्रारंभिक आंसर की जारी कर आपत्तियां मांगी थी। इसमें करीब ग्यारह सौ आपत्तियां बोर्ड के पास पहुंचे। इन आपत्तियों पर विशेषज्ञों की राय के बाद अंतिम आंसर किया वो आपकी जारी की जाएगी।
और ये जो बी एल जाटव जी है, जो आर एस एम एस के अध्यक्ष हैं, उनका बयान है कि इस परीक्षा में आठ प्रश्न पत्र हुए थे, इसलिए प्रश्न पत्रों के सामान्यीकरण के बाद ही परिणाम है वो घोषित किया जाएगा। इसके लिए एक कमेटी का गठन कर सामान्यीकरण की प्रक्रिया शुरू कर दी है। हमारा प्रयास है कि इस महीने के अंत तक Ldc का भर्ती का परीक्षा परिणाम है वो जारी कर दिया जाएगा, ये कहना है बी एल जाटव जी का। और नॉर्मलाइजेशन का मामला है तब तक ही इसमें लिखा है कि ऐसे होगा प्रश्न पत्रों का सामान्यीकरण। बोर्ड ने इस परीक्षा में आठ पेपर लिए थे, यानी चार शिफ्ट में आपके पेपर हुए थे। एक पेपर में डेढ़ सौ सवाल थे, यानी अभ्यर्थियों को बारह सौ सवाल दिए गए थे। कमेटी के बोर्ड से मांगा कि बारह सौ सवालों में से अभ्यर्थियों ने कितने सवाल हल किए, इसमें कितने सवाल सही है और कितने गलत है। अगर हल किया गया कोई सवाल आधे अभ्यर्थियों ने सही आधे ने गलत किया तो उस सवाल को सामान्य माना जाएगा। कोई सवाल ऐसा है बहुत से अभ्यर्थियों ने हल तो किया लेकिन अधिकांश जवाब गलत है, ऐसे सवालों कठिन सवालों की कैटेगरी में रखा जाएगा। इस प्रकार इस हर सवाल का डिफिकल्टी लेवल तैयार होने के बाद ये कमेटी प्रश्न पत्रों के सामान्यीकरण के लिए स्टैटिस्टिक्स के फार्मूले स्टैंडर्ड डिवीजन को लागू करते हुए परिणाम तैयार करेगी। तो दोस्तों आपका इसमें नॉर्मलाइजेशन है वो डिफिकल्टी होने वाला है। और दोस्तों ये थी Ldc भर्ती संबंधित बड़ी Update. अगर यदि वीडियो आपको अच्छा लगा और इसी प्रकार की जानकारी आपको चाहिए तो इस चैनल को रेड वाले बटन को दबा के सब्सक्राइब करके साथ में घंटे के निशान को जरूर दबा लेना।